सब्सक्राइब कीजिये टेखनिकल जर्मन चेनल को और दबाये बेल आइकन को लेटर इसते टेक्मology वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आपका हमारे टेकनिकल जर्मन चेनल में दोस्तो आज हम सीखने वाले हैं कि अपने notification बार के home screen पर अपना image कैसे लगा सकते हैं जी हाँ बिल्कुल दोस्तो आप भी अपने notification पेज़ पर अपने image set कर सकते हो तो चलिए सीख लेते हैं सबसे पहले दोस्तो आपको जाना होगा अपने Google Play Store में जाने के बाद यहां पर सिंप्ली सेर्च करना होगा material notification set तो आप टाइप कर लीजेगा material notification set ताइप करने के यहां पर सर्च कर देंगे जैसे ही आप material notification से सर्च करोगे आपके पास यह एप आ जाएगी अप्लीकेशन आ जाएगी तो इसको यहां से install कर लेना है तो चलिए इसको यहां से install कर लेते हैं कि बहुती चोटी application है आप भी आसानी install कर सकते हो इंस्टल करने के बाद इसको यहां से open कर लेंगे ओपन करने के बाद सबसे उपर आपको option दिक राए तो इसको disable है तो इसको enable कर देंगे इसको अभी off है तो on कर देंगे इसको simply यहां से on कर देंगे जैसे इसको on करेंगे इसके तीन option और आ जाएंगे तो इनको भी enable कर देंगे तो चलिए मैं भी इसको on कर देता हूं ओन जैसे फर्स्ट वाले को click करेंगे यहां पर एक फूर हमारे समने page सो हो जाएगा तो इसको भी on करना होगा फिर से यहां पर आपको enable करना होगा इसको option को और फिर वेक करेंगे और तो तीसरा option notification है इसको enable करेंगे और यहां से आपको इसकी permission देनी होगी तो आपको यहां पर option दिख रहा है material notification set चोथे नंबर पर तो इसको यहां से own कर देंगे enable कर देंगे और यहां से allow कर देंगे और यहां से देख चले जाएंगे देख करने कर दो आपको done का option देख रहा है इसके simple click कर देंगे तो यहां पर फर्स्ट और option को एक बार और enable करने पड़ेगा राइट वाड़े को इसके click कर देंगे उन्हें ऐसे फिर से इसको permission देदेंगे तो चलिए हो चुका है अब सारे option on हो गया है तो यहां पर कर देंगे डान करने के बाद दोस्तों कुछ इसा interface आपके समने अपस हो जाएगा तो आपको नीचे जाना है थोड़ा नीचे जाने के बाद आपको एक option मिलेगा मैं आपको बता रहता हूं यहां पर others का option मिलेगा तो सबसे पहले others में आपको मिलेगा custom background image इसके click करेंगे य यहां से select कर लेंगे select करने के बाद यहां से allow करेंगे और आप यहां से जिसभी एप में आपकी file है या image जिसभी एप में हों होँआ से वह एप select कर लेंगे तो मैं यहां से gallery select कर लेता हूं गेलेरी select करने के बाद यहां से मैं अपनी किसी भी photo को यहां पर choose कर लेता हूं तो simply मैं यह वाली photo यहां से select कर लेता हूं इसको यहां से select करने के बाद आपको उपर right hand पर यह crop का option दीखेगे इस पर simple click कर देंगे और आपकी photo save हो जाएगे देखिए मैंने click कर दिया और done अब पुरा बेग चले जाएए अब बेग जाने के बाद अपने notification सटर उपर से खीचे नीचे देखिए आप देख सकते हो मेरी photo यहां पर आ चुकिए notification बार के first page पर यह देखिए यह देखिए दोस्तो तो दोस्तो आप देखिए अपने phone पर notification बार पर अपनी image सेट कर सकते हो दोस्तो आचा करता हम वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जिए धन्यवाद देखिए